हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज हम डिस्कस करेंगे different types of brick bonds और उससे रिलेटेड कुछ जनरल क्वेश्चंस जो हर civil engineer, architect, interior designer और सिविल कंट्रैक्टर को पता होना ज़रूरी है। जैसे कि brick bonds कितने तरह के होते हैं, brick bond में बॉन्ड का मतलब क्या है, brick पैटर्न और brick bond में क्या डिफरेंस होता है, brickwork करने के लिए स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड कौन सा है और brick bond कौन सा सुंदर लगता है। लास्ट में डिस्कस करेंगे इंडियन रेड brick का साइज क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं brick bond कितने प्रकार के होते हैं। brick bond चार प्रकार के होते हैं। पहला है stretcher bond, दूसरा है header bond, तीसरा है english bond एंड चौथा है Flemish Bond. इन सभी bonds में अंतर जानने के लिए सबसे पहले आपको brick को समझना जरूरी है। इस इमेज की मदद से आपको आसानी से समझ आ जाएगा। brick के फ्रंट फेस को स्ट्रेचर कहते हैं, brick के साइड फेस को हेडर कहते हैं, बॉटम फेस को बेड और साइड एजिस को एरिस कहते हैं। brick के टॉप में जहां गहरी निश होती है जिस पर ब्रांडिंग भी की होती है उसे फ्रॉक कहते हैं। होप यह आपको समझ आ गया होगा। अब समझते हैं stretcher bond को। What is stretcher bond in brick work? Stretcher bond brick masonry का वह तरीका है जिससे Bricks को लेंथ वाइज प्लेस किया जाता है और एक लाइन को brick joint दूसरी लाइन के brick के सेंटर में होता है। समझने के लिए इमेज को ध्यान से देखें। Next is header bond. Header bond masonry का वह तरीका है जिसमें Bricks को विड्थ वाइज प्लेस किया जाता है और पहली लाइन का हेडर का जॉइंट दूसरी लाइन के हेडर के सेंटर में आता है। प्लीज़ इमेज को ध्यान से देखें, तभी आप इसे अच्छे से समझ पाएंगे। Next is English bond. English bond में Brick Masonry करते वक्त एक brick लेयर को लेंथ वाइज और दूसरी brick लेयर को विड्थ वाइज प्लेस किया जाता है। मतलब एक लाइन स्ट्रेचर कोर्स की, दूसरी लाइन हेडर कोर्स की और हेडर कोर्स स्ट्रेचर कोर्स के सेंटर में आता है। इस इमेज की मदद से आप समझ सकते हैं। Fourth is Flemish bond. Flemish bond में Brick Masonry करते वक्त एक brick को लेंथ वाइज और दूसरी brick को विड्थ वाइज प्लेस किया जाता है। मतलब पहला brick स्ट्रेचर फेस, दूसरा brick header face. Hope इन सभी चारों brick bond में आपको अंतर समझ आ गया होगा। Next is what is bond in brick. Bond का मतलब है ऐसा सिस्टमेटिक अरेंजमेंट जिसमें बिल्डिंग स्ट्रक्चर या वॉल को स्टेबिलिटी और स्ट्रेंथ प्राप्त होती है। नेक्स्ट is brick pattern और brick bond में क्या डिफरेंस है। इसका आंसर बहुत ही सिंपल है। brick bond एक brick पैटर्न है जिसमें हम brick को ले करते हैं।
नेक्स्ट इज़, कौन सा brick bond स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है और देखने में कौन सा बॉन्ड सुंदर लगता है? यह क्वेश्चन बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन है जो कि हमारे फेसबुक पेज पर पूछा गया था। मुझे लगता है इस क्वेश्चन का आंसर हर इंजीनियर, आर्किटेक्ट और इंटीरियर डिज़ाइनर को पता होना चाहिए। तो चलिए आंसर समझते हैं। 230 एम एम थिक वॉल के लिए english bond स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है क्योंकि इसमें कोई वर्टिकल जॉइंट नहीं बनते। और हाफ brick wall के लिए stretcher bond स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है। अगर आपको एक्सपोज brickwork करना है तो aesthetically Flemish bond is good in appearance. Last is, India में Red Brick का साइज़ क्या होता है? इंडिया में Red Brick का साइज़ 230 एम एम बाई 110 एम एम बाई 75 एम एम होता है। होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर कोई सुझाव हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.